बाबा नीम करोली के kaichi dham mandir के स्थापना दिवस पर भव्य मेले का आयोजन किया गया है, जहां लाखों की संख्या में मौजूद बाबा के भक्तों के जयकारों से गुंजायमान हुई है पूरी घाटी। ब्रह्ममुहूर्त में पूजा अर्चना के बाद मंदिर के कपाट भक्तों के लिए खोले गए, जहां रात भर से ही दूर दराज से आने वाले भक्तों की कई किलोमीटर लंबी लाइन लगनी शुरू हो गई थी। हर कोई बस बाबा नीम करोली महाराज के दर्शनों को आतुर नजर आ रहा था और दर्शन कर पुण्य का भागी बना है। मंदिर समिति के मुताबिक हर वर्ष भक्तों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है और इस वर्ष भी करीब डेढ़ लाख भक्तों के आने का अनुमान लगाया जा रहा है।
और इस बार हम लोगों का जैसे जितना सोच रखा, जिस हिसाब से हमारी तैयारी है, हम तो सोच रहे हैं कि कम से कम सवा लाख आदमी तो आज के दिन आएगा। और जिस हिसाब से प्रशासन ने आज, आज इतनी अच्छी व्यवस्था कर रखी है, लोग सुगमता से आ रहे हैं, इसके लिए वो लोग बहुत बहुत धन्यवाद के पात्र हैं।
गौरतलब है कि उत्तराखंड सरकार ने मानस खंड योजना के तहत कैंची धाम को प्रमुख धार्मिक स्थलों की श्रेणी में शामिल किया है, जिसके चलते यहां पर मान्यताओं के अनुरूप बड़ी संख्या में साल भर भक्तों का तांता लगा रहता है। ऐसे में जिला और पुलिस प्रशासन की तरफ से भक्तों की सुविधा को लेकर चाक चौबंद इंतजामात किए गए हैं। प्रशासन के इंतजामात से कुछ भक्त संतुष्ट नजर आए तो कुछ ने अपनी नाराजगी भी जाहिर की है।
हम चार बजे से यहाँ पर लगे हुए हैं इस जगह पर, ये पॉइंट देख रहे हैं ना, और हमसे बाद के गए हुए जो तीन तीन चार चार पूरी भीड़ जा रही है पूरी पूरी। हम पुलिस को बोल रहे हैं, कोई नहीं सुनता। एस पी एस एस पी सबको मैंने पर्सनली टोका तो वो हमें ही बदतमीजी से बोल के जा रहे हैं। तो मैंने कहा जहाँ पर जिन पॉइंटों पर आपको रोकना है वहाँ कम से कम मैन पावर तो दो। एक कांस्टेबल है, एक कांस्टेबल लेडीज कांस्टेबल ये ये क्या कर लेंगी, इनकी हम भी हेल्प कर देते हैं। कोई आकर इन्हें भी रोम मार जाता है। कोई एक पॉइंट नहीं है। ये पूरी लाइन तब से साढ़े चार बजे किसी पूछ ली सर्वे, सब खड़े हुए हैं यहाँ पर। और जो लोग हमसे यहाँ से गए और वो हमें राम राम करके अब हमें चलाते हुए आ रहे हैं।
ये ऊपर वहाँ गाड़ी पार्किंग रो, रोक दे रहे, वो वो व्यवस्था अच्छी है, बाकी कोई व्यवस्था नहीं है। देखो ना, दो घंटे ढाई घंटे से हम लोग खड़े हैं, पर लाइन आगे बढ़ी नहीं रही, लोग बीच में आ रहे हैं, घुसते चले चल रहे हैं, बस यही व्यवस्था है।
और पुलिस का काम हम लोग कर रहे हैं, लाइन लगा के यहाँ पे खड़े थे पब्लिक को रोकने के लिए।
पुलिस पुलिस है ही नहीं यहाँ, हम लोग रोक के बैठे हैं यहाँ पर लाइन लगा के।
कैंची धाम पहुंचे बाबा नीम करोली महाराज के पौत्र डॉक्टर धनंजय शर्मा ने कहा, बाबा जी का चमत्कार है कि वो भव्य अनुष्ठान की स्वयं कमान संभाल लेते हैं और उनकी ही कृपा है कि बड़ी सुगमता पूर्वक मेला संपन्न हो जाता है।
आज का दिन तो बहुत मेमोरेबल दिन है जब ये आश्रम की स्थापना हुई थी। अब मैंने तो महाराज जी को जब मैं टेंथ में पढ़ता था तब से तो उनका निर्माण हो गया, तो बचपन में गोदी में खिलाया है और हर मनोकामना पूरी होती थी जब मैं छोटा था। तो ये दिन तो बहुत ही स्पेशल है और महाराज से एक बार कोई जुड़ता है तो फिर वो चाहते हुए भी नहीं छोड़ पाता है उनको। उसको ऐसे ऐसे एक्सपीरियंसेस होते हैं कि वो एकदम समर्पित हो जाता है। और फिर महाराज का व्यक्तित्व है तो ऐसा है कि उनके भक्त कहते हैं कि वो तो हनुमान जी साक्षात थे, he was not a human being.
लाखों की संख्या में मेले में शामिल होने कैंची धाम पहुंच रहे बाबा के भक्तों को व्यवस्थित तरीके से मंदिर तक पहुंचाना पुलिस की पहली प्राथमिकता में शामिल है, जिसके लिए रूट डाइवर्ट करने के साथ ही अन्य व्यवस्थाएं भी बनाई गई हैं। एस एस पी नैनीताल प्रहलाद सिंह मीणा का कहना है कि मेला सफल तरीके से चले और भक्तों को किसी तरह की दिक्कत ना हो, इसको लेकर पूरी मुस्तैदी बरती जा रही है।
व्यवस्थाएं जिला प्रशासन के द्वारा, पुलिस के द्वारा या मंदिर समिति के द्वारा की गई है। भक्तों ने उस व्यवस्था में बहुत सहयोग किया है और बहुत अच्छे तरीके से, शांतिपूर्ण तरीके से और बहुत ही खुशहाल तरीके से मेला चल रहा है। काफ़ी संख्या में अब तक भक्त यहाँ पर दर्शन कर चुके हैं और जो बाकी हमारे शटल सर्विसेज जो चल रही है और पार्किंग है वहाँ पर भी काफ़ी संख्या में भक्त हैं, तो उनको भी हम बहुत तेज़ी से दर्शन करवा रहे हैं। अभी तक की जो मेले की जितनी भी गतिविधियाँ बहुत अच्छी चल रही है और हमें उम्मीद है कि आज का जो मेला है वो न केवल ऐतिहासिक होगा और बहुत शांतिपूर्ण तरीके से, बहुत खुशहाल तरीके से संपन्न भी होगा।
उत्तराखंड सरकार की मानस खंड परियोजना में शामिल कैंची धाम को लेकर लगातार काम हो रहा है। वहीं हर साल पंद्रह जून को आयोजित होने वाले भव्य मेले को भी सकुशल संपन्न कराना सरकार और स्थानीय प्रशासन के लिए एक बड़ी चुनौती है, जिससे हर साल आने वाले भक्तों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जिसमें खास भी शामिल होते हैं तो बाबा के आम भक्त भी।